तो हेलो दोस्तों, तो आज की इस वीडियो में हम क्या देखेंगे 4 April 2023 के Current Affairs देखने वाले हैं तो चलो स्टाट करते हैं अपनी वीडियो से सबसे पहला हमारे जो Current Affairs है वो कहा इंटर्नेशनल से लिए लिए उनिवर्स्टी ऑफ हौस्टन यो कि USA में है असे साइंड एंडिया क जुष हौस्डड पहले हैं तो कि असके बहुत कर देखनिऊ कीशल नदा है्ट उस्टाइप का इपर गया कैंज। तो यच अ मिश्टी ऑफ हौस्टन आज के साथी को सिय। इंजियोवस्टर् जबगां जám और अपे ने अमीडियोश्ट्य यूश्त के साथ। इसके बार है तो तक टाकि जो कि इन्डियन रिसेर्चर्स हे वो क्या करेंगे चंडक्त करेंगे निए रिए हैधा रिए रिसक्ष लेकेenne रिर्टरेचरों को रेंगे। गल्रीं अचैज वह बेवरे करते हैं। 们 उसके वरां की वरां जाते हैं। वर यह इस अख़र आगे हैं। इस मीत तो दो में चैनल करकें बहरें। 'S. ensl conformeVIS. की इंडिया से हैं और वो इस सीट को क्या करेगा अकुपाई करेगा और इसकी फिर आगे-आगे उस पे रिसर्चित होंगी तामिल लेंगवज पे ठीक है G20 Science Summit on clean energy for a greener future begins in Tripura Tripura में अभी G20 Science Summit on clean energy साफ Sutry energy को दीख के लिए green future के लिए जो क्या conference type वो क्या हो शुरू होगी कर टूदे साइंस conference to death की साइंसक्षा अन्डर लीडर्शिप और इंडिया G20 को कांपे शुरूब लिया है हवेळा इंटरनेशनल एक्षिबिशन ग्राउंट इन अगार तिरिपूरा है हवेळा इंटरनेशनल एक्षिबिशन ग्राउंट आ कोपे ओगे है हुगी है टृपोरा में हेल अपर्ट आफ जी टुटी मीटिंग the conference is themed clean energy for a green future तो इसका थीम कहा रहने वाला है clean energy for a green future हमें energy को कैसे use करना है clean energy use करना है ताकि हमार future कहा रहेगा green रहेगा जैसे solar energy use करेंगे wind energy और हमें जो जैसे petrol, diesel बगए रहा है ये coal बगए ये pollution create करते हैं इसको कम से कम use करना है और clean energy के तरफ हमें ज्यादा बढ़ना है ठीक है थी सब थीम्स on green hydrogen will be discussed at the conference also discussed will be used vast amounts of energy through ocean based technology, tidal currents and new generation energy storage तो तीन तरीके की वो green hydrogen energy के बार में भी discuss करने वाले है और वो और भी कुछ discuss करेंगे जैसे कि मैं आपको बता दिया solar energy और wind energy और सोर्सेज डूंडेंगे जिसके वाइसे energy को वो क्या कर सके प्रडूस कर से जैसे कि ocean based technology से यह tidal currents होती है oceans में आती है उससे भी energy generate कर सकते है यह किसी और type की new generation से हम सोचेंगे कि कैसे energy generate की जा सकती है जो क्यों कि बिल्कुल क्या होनी चाहिए clean होनी चाहिए ठीए next step लेटे है era viculum national park has set up its first fernium अभी क्या phernium क्या हो चीज हो गई तो fernium क्या हो गई एक type को botanical garden type हो गई botanical garden type हो गई जिसके अंदर ferns grow की जाते है ferns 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 को इतनी जादा soil जाहिए नहीं हो कि soil less plants होती है जो कि trees के आस पास क्या करते हैं grow करते हैं उंको क्या बोलते है ferns बोलते है to increase awareness among visitors about the biodiversity of era viculum national park India's first fernium has been set up inside the park तो लोगों के प्रती जो जागरुता है बढ़ानी bio diversity related bio diversity क्या होगी जो अलग लग plant species या animal species जो की प्रेजेंट होती है आर्ट के इंदर उसको क्या बोलेंगे bio diversity बोलेंगे तो ये ferns ferns बी एक bio diversity का ही plant है तो अलग लग species को लोगों के बार में awareness मिले की bio diversity के बार में knowledge मिले तो उन्होंने ये first fernium क्या कर दिया established कर दिया कांपे कौनसे पार्क में Eravaculum National Park this is the first time such a a fernium collected has been established in hill region Eravaculum National Park has 104 species in fernium the fernium park will be open to public from April 20 तो कितने species है उस Eravaculum National Park में 104 species है ठी है और ये पार्क कब से खुलेगा April 20 से ठी है next एक लेता है appointment के लिड़िट Neeraj Nigam has been appointed as the executive director of RBI तो Neeraj Nigam को appoint कर दिया कैसे executive director of RBI Reserve Bank of India has appointed Neeraj Nigam as managing director managing director क्या होता है M.T managing director Neeraj Nigam currently headed the regional director of Reserve Bank of India's Bhopal Regional Office तो Neeraj Nigam पहले कर कर दिया किस के head थे वो Regional Director of Reserve Bank of India's जो Bhopal का regional office है Reserve Bank के हर एक state में क्या होते है office होते हैं तो उस तरीके से वो किसी region specifically Bhopal region के वो क्या थे director थे तो अभी उनको क्या बना दिया गया executive director बना दिया है अभी वो पूरे जो global है मैं जो main RBI का center है उसका executive director बना दिया गया he will look after the department of consumer education and protection department of financial inclusion and development department of law and development of secretary as executive director हो देखेंगे किस किस के बारे में department of consumer education जो consumer हमारा जो RBI का consumer है उसकी क्या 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 एजुकेशन करनी चाहिए कि लोगों को जागरूता बढ़े रहे उस department of financial पैसों से लेटि मैटर को भी देखेंगे development कैसे कर सकते हैं उसके बर रेलेटिड क्या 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 नुव लाज ला सकते हैं department of secretary executive director इसे हम improve कर सकते हैं तो उसके लिए वह सब कुछ देखने वाले ठी है next day खिलते है max west tap in wins australia grand prix तो max west tap in जो कि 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 तरफ से खेलते है red bull beans beat levis hamilton joki mercedes की तरफ से खेलते है to win the australian grand prix prix formula 1 racing तो grand australia grand prix formula racing में max west tap in wins australia grand prix formula racing में max west tap in wins hamilton it was west tap in first victory in melbourne and australian red bull first win since sebastian battles 2011 victory तो उनकी ये पहली victory है 2011 से अब तक वह कोई भी trophy ये battle नहीं जीते थे तो उन्हें ये 2023 में करकर ठाया है अभी recently उन्हें ने हराया हुआ okay red bull तो next day के लेते है important day हमारा world ostium awareness day important day भी हम हर रोज कर interface में discuss करते हैं ostium क्या होती है neurological disability होती है इसको क्या मतलब जैसी को भी person की जो दिमागी हालत क्या हो ठीक नहीं उसको क्या बहलेंग neurological disability one in 68 children worldwide is affected by ostium तो वोरे वर्ल में 68 children मेंसे एक children जो होगा वो ostium से affected होगा this day is celebrated to create complete awareness about its vulnerability तो ये celebrate इसलिए की जाता है कि लोकों के मन में जागरूता रहे कि क्या क्या चैलेंजिस फेस की जाते है ostium जो की affected children we are looking at the future world ostium awareness 2023 theme transforming the narrative contributions at home, at work, in the arts, in policy transforming the narrative contributions कैसे मदग कर सकती हैं गर पर कर सकेंगे यह काम पर कर सकेंगे यह कंगी और क्या कहा मैं पॉलसी हमने लानी चाहिए ताकि अनको क्या हो सकेर जो चाइलेंजिस जो भ Joyce कर रहें रहें वह कम हो सकें ठीव इसी जात अबरे करटे फिर्स खतम होते हैं हैily आपको वीडियो अच्छी लगी होगी थैक्यों वर वाचिए